हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, बोर्ड के एग्ज़ाम में निबंध लिखने के लिए आता है और सबसे ज़्यादा जो आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में निबंध लिखने के लिए आता है वो जनसंख्या पर लिखने के लिए आता है। जनसंख्या हो गया, प्रदूषण हो गया, ठीक है, इस पे सबसे ज़्यादा आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में निबंध लिखने के लिए आता है। और ये निबंध 2024 के बोर्ड के एग्ज़ाम में ये टोटल सात नंबर का आने वाला है, ठीक है। तो आप जैसे इस प्रकार से आपको बताने वाले हैं, इसी प्रकार से यदि बोर्ड के एग्ज़ाम में निबंध लिख के चले आते हैं तो आपका सात नंबर एकदम पक्का हो जाएगा। और देखिए, आपको इससे पता चल जाएगा कि बोर्ड के एग्ज़ाम में आपको हिंदी की कॉपी किस प्रकार से लिखना है, ठीक है। तो चलिए आपको बताते हैं किस प्रकार से बोर्ड के एग्ज़ाम में कॉपी लिखा जाता है और किस प्रकार से आप बोर्ड के एग्ज़ाम में निबंध लिख के आएंगे जिससे आपका एग्जामिनर एक नंबर भी न काटे, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, ये आपके सामने जनसंख्या पर निबंध है और जिस प्रकार से लिखे हैं इसी प्रकार से बोर्ड के एग्ज़ाम में आप लिखिएगा, ठीक है। देखिए, जनसंख्या पे चाहे आप जनसंख्या की समस्या हो, चाहे जनसंख्या का लाभ और हानि हो, चाहे जनसंख्या में कमी या किसी पर आपको निबंध लिखने के लिए आता है, उसमें जनसंख्या शब्द दिया हो तो जैसे बता रहे इसी तरह बोर्ड के एग्जाम में जनसंख्या पर निबंध लिख दीजिएगा, ठीक है। देखिए, आप क्या कीजिएगा, बोर्ड के एग्जाम में जनसंख्या वृद्धि या जनसंख्या समस्या, ठीक है, जो आपको टॉपिक पूछा रहा है उसको हेडिंग बना लीजिएगा। हेडिंग बनाने के बाद पहले नंबर पर लिखा जाता है रूपरेखा। रूपरेखा मतलब होता है कि किस किस पॉइंट पर आप निबंध लिखने वाले हैं, ठीक है। तो जनसंख्या वृद्धि पर पहले उसकी भूमिका लिखेंगे, जनसंख्या वृद्धि की भूमिका, फिर इसकी प्राचीन में स्थिति क्या थी, फिर वर्तमान स्थिति क्या है, देश के लिए बोझ है, ठीक है, परिवार के लिए बोझ है, निवारण और उसका उपसंहार। इस प्रकार से जो आप हेडिंग डालना चाहते हैं इस तरह एक रूप रूपरेखा आप बना लेंगे, ऊपर लिख लेंगे। यदि आप इस तरह इसकी रूपरेखा लिख लेते हैं तो एग्जामिनर इसको देखते ही आपको नंबर देते हुए आगे बढ़ जाएगा। एक चीज़ ध्यान दीजिए, जब भी निबंध लिखा जाता है तो अधिक से अधिक हेडिंग डालने का प्रयास कीजिएगा, ठीक है। अब देखिए, यदि आप यहाँ पे भूमिका हेडिंग डालना है तो आप क्या कीजिएगा कि एक लाइन छोड़ के डालिएगा, ठीक है, जैसे लिखे इसी प्रकार से लिख के आइएगा। देखिए, भूमिका में आपको क्या लिखना है, देश की बढ़ती हुई जनसंख्या एक भयावह समस्या है, ठीक है, भारत ही नहीं बल्कि पूरा विश्व ही इस समस्या से जूझ रहा है। देश के विकास में ये बहुत बड़ा बाधक है, अतः सरकार ने इसके समाधान के लिए परिवार नियोजन का आह्वान किया है। अब देखिए, ये कम शब्दों में लिखे हैं और सटीक लिखे हैं। यदि आप इस तरह ही लिख के चले आते हैं तो आप हंड्रेड परसेंटेज गारंटी देते हैं कि एग्जामिनर एकदम खुश होकर नंबर देगा, ठीक है। जैसे इसी तरह आप बोर्ड के एग्जाम में कॉपी भी लिखिएगा, देख लीजिए कितने साफ सुथरा, कहीं भी काट पीट नहीं है।
अब देखिए दूसरा हेडिंग जब आपको डालना होगा तो एक लाइन छोड़ दीजिएगा और लिखिए प्राचीन स्थिति क्या थी। प्राचीन समय में आप सभी को पता है कि प्राचीन समय में भारत की जनसंख्या क्या थी, बहुत कम थी, लेकिन वर्तमान समय में जनसंख्या बहुत बढ़ गई है। तो प्राचीन समय में क्या स्थिति थी वही लिखना है। तो देखिए कैसे लिखेंगे कि प्राचीन समय में जनसंख्या बहुत कम थी, समाज की समृद्धि, सुरक्षा और सभ्यता के विकास के लिए जनसंख्या वृद्धि अति आवश्यक उस समय थी। ठीक है, अब देखिए अगला हेडिंग कैसे आप डालेंगे, चलिए ठीक है, देखिए अब यहाँ से क्या करेंगे, अब इसकी वर्तमान स्थिति हेडिंग डालेंगे। वर्तमान स्थिति हेडिंग डालने के बाद क्या करेंगे, इसके बारे में दो तीन लाइन लिख देंगे। वर्तमान स्थिति में पता है कि प्राचीन स्थिति की तुलना में देखा जाए तो वर्तमान समय में बहुत ज़्यादा जनसंख्या बढ़ चुकी है, लगभग एक अरब से भी ज़्यादा जनसंख्या हो चुकी है। यही आपको लिखना है। देखिए वर्तमान स्थिति में क्या है, वर्तमान समय में जनसंख्या में वृद्धि बहुत तीव्र गति से हुआ है। ये देश के विकास में बहुत बड़ा बाधक है। किसी भी देश की यदि जनसंख्या बढ़ जाती है तो उस देश का विकास रुक जाता है। ठीक है, वर्तमान समय में भारत की जनसंख्या एक अरब से भी ज़्यादा हो चुकी है। इस प्रकार से आपको लिखना रहता है। अब देखिए अगला हेडिंग जब भी डालना होगा तो एक लाइन छोड़ दीजिएगा। देखिए अगला पॉइंट है, देश के लिए किस प्रकार से बोझ है। देखिए देश के लिए इस प्रकार से बोझ है कि यदि देश की जनसंख्या यदि बढ़ जाती है तो वहाँ के जो खान पान हुआ, रहन सहन हुआ, पढ़ाई लिखा पढ़ाई लिखाई से संबंधित हुआ, सभी सभी समस्याएँ हो जाती है। और देश की संख्या, जनसंख्या बढ़ने के सभी के लिए रोज़गार उपलब्ध कराना सरकार के लिए बहुत बड़ा बोझ के समान हो जाता है। ठीक है, देखिए इसी चीज़ को लिखना है, देश के लिए बोझ। देश की जनसंख्या उसकी शक्ति का आधार होता है, परंतु अनियंत्रित रूप से बढ़ते जाना निश्चय ही देश के लिए बोझ होता है। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए ऐसी दशा में जनसंख्या एक अभिशाप कही जाती है। भारत इस समय जनसंख्या की दृष्टि से दूसरे स्थान पे है। पहले स्थान पे जनसंख्या की दृष्टि देखा जाए तो चीन है और दूसरे स्थान पे आपका भारत है। ठीक है, अब देखिए अगला हेडिंग, देखिए जब भी निबंध लिखना होगा अधिक से अधिक हेडिंग डालने का प्रयास कीजिएगा। आपका अगला हेडिंग है परिवार के लिए बोझ है। ये किस प्रकार से परिवार के लिए बोझ है, तो देखिए किसी भी परिवार में जनसंख्या की वृद्धि उसके लिए एक बोझ के समान होता है। जनसंख्या में वृद्धि के कारण प्रत्येक सदस्य को समान रूप से रहने, खाने, पहनने और स्वस्थ रहने, पढ़ाई आदि का अवसर नहीं मिल पाता है। ये क्या है, एक प्रकार का समस्या ही है। ठीक है, अब देखिए आपको क्या करना रहेगा, दो तीन चार हेडिंग, दो, दो तीन पेज आप बोर्ड के एग्जाम में लिख दीजिएगा। जितना हेडिंग बना बना के डालें के लिखेंगे उतने आपको अच्छे नंबर मिलने वाले हैं।
निवारण में देखिए इसका निवारण कैसे किया जा सकता है, तो जनसंख्या की वृद्धि को कैसे रोका जाए, इसके लिए सरकार द्वारा अनेक कदम उठाए गए हैं। देखिए इसके लिए क्या है कि जनसंख्या नियंत्रण करने के लिए सरकार द्वारा परिवार नियोजन कार्यक्रम चलाया गया है। इसके अलावा आप इसमें लिख सकते हैं कि जनसंख्या को नियंत्रित करने के लिए सभी को शिक्षित बनाया जाए, अधिक से अधिक शिक्षा की ओर अग्रसित किया जाए। यदि लोग शिक्षित हो जाएंगे तो उससे क्या हो जाएगा आपका कि जनसंख्या पर नियंत्रण हो सकता है, ठीक है। इसके अलावा देखिए इसका उपसंहार लास्ट में हेडिंग डालेंगे, उपसंहार में लिखेंगे कठिनाई यह है कि यह एक उपभोगवाद में विश्वास रखने वाला युग है, ठीक है। भारत में विभिन्न धर्मों को मानने वाले लोग रहते हैं। देश में कुछ धार्मिक पुरुष हिंदुओं की जनसंख्या घटने की डर से परिवार नियोजन का विरोध करते हैं, ठीक है। ईसाई तथा इस्लाम धर्म भी अपने अपने धार्मिक दृष्टिकोण से इसका विरोध करते हैं। अतः जनसंख्या वृद्धि को नियंत्रित करने में ही देश की भलाई है। इस प्रकार से इसका उपसंहार कर सकते हैं कि उपसंहार में क्या कर सक कर सकते हैं कि सभी धर्म के लोग हैं, ये सोच विचार उनमें बढ़ चुका है कि यदि जनसंख्या जिस धर्म की नहीं बढ़ेगी तो वहाँ के लोग वहाँ के कम हो जाएंगे, ठीक है। तो इस विचारधारा को कम करना है जिससे जनसंख्या पर नियंत्रित किया जा सकता है। तो ऐसे इस प्रकार से आप पूरा हेडिंग बना बना के, जितना हेडिंग आप बना के लिखेंगे उतना ही अच्छा एग्जामिनर नंबर देता है। वो सिर्फ एग्जामिनर जो होता है, आप कोई भी किसी भी टॉपिक पर निबंध लिखते हैं तो अक्सर करके हेडिंग देखता है कि कितने हेडिंग आपने डाला है। कम लिखेंगे चलेगा, लेकिन हेडिंग अधिक से अधिक डालने का प्रयास कीजिएगा, ठीक है। जितना हेडिंग डालेंगे उतने अच्छे नंबर एग्जामिनर देता है, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।